हेलो दोस्तों, welcome to new video. आज की वीडियो में मैं आप लोगों को ट्राइग्नोमेट्री के आगे के फॉर्मूले बताऊंगा। इससे पहले वाली वीडियो में मैंने आप लोगों को साइन पचहत्तर डिग्री, कॉस पचहत्तर डिग्री is equal to क्या होता है, sine A plus B, sine A minus B और ट्राइग्नोमेट्रिक टेबल, ये सभी बता चुका हूँ। अगर आप लोगों ने वो वीडियो ना देखी हो तो वो वीडियो देख लें। आज मैं आप लोगों को दो कोणों के गुणनफल का फार्मूला बताऊँगा कि क्या होता है और उनके अंतर का फार्मूला। उससे पहले आप लोग अगर मेरे चैनल पर नए हों तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें। अगर आप लोगों को कुछ पूछना हो तो उसके लिए आप लोग कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं।
इससे पहले वाली वीडियो में मैंने आप लोगों को ये सभी मान बता दिए थे, मतलब साइन पचहत्तर डिग्री, टेन पचहत्तर डिग्री, कॉट पचहत्तर डिग्री, कॉस पचहत्तर डिग्री, सेक पचहत्तर डिग्री, ये सभी मान बता दिए थे। आज हम देखते हैं आगे आगे के फार्मूले, मतलब दो गुणन दो कोणों के जैसे साइन और कोसाइन के योग अथवा अंतर का गुणनफल के फार्मूले। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अब हम कॉपी के नए पेज में आ चुके हैं। आज हम देखेंगे दो कोणों के साइन तथा कोसाइन के योग अथवा अंतर का गुणनफल में परिवर्तन। जब मतलब दो कोण जुड़ते हैं तो उनका गुणनफल में परिवर्तन किस प्रकार होता है, इसका फार्मूला क्या होता है, आज हम ये देखेंगे। तो हम लोगों का पहला फार्मूला जैसे है sine C plus sine D, इसके इक्वल में हम लोगों का क्या होगा, तो sine C plus sine D मतलब जैसे हमारा एक कोण, जैसे ये sine alpha plus sine beta, जैसे हमारा अल्फ़ा और बीटा दो कोण जुड़ रहे हैं तो इसका फार्मूला क्या होगा, two sine C plus D upon two into cos C minus D upon two, हम लोगों का यह फार्मूला होगा। यहाँ पे सी और डी हम लोगों का कोण है। अगर यहाँ पे हम अल्फ़ा बीटा रखना चाहें, ए बी रखना चाहें, कुछ भी रख सकते हैं। तो और जब हम लोगों का दो कोण माइनस होंगे तब हम लोगों का फार्मूला क्या होगा, तो देखते हैं sine C minus sine D, sine C minus sine D is equal to हम लोगों का फार्मूला क्या होगा, देखते हैं। तो sine C minus sine D is equal to हम लोगों का फार्मूला होगा two cos C plus D upon two into sine C minus D upon two, हम लोगों का ये फार्मूला होगा। इसी तरीके हम लोग कॉस का फार्मूला देख लेते हैं। जब कॉस के उसमें दो कोण जुड़ते हैं तो क्या होता है, तो cos C plus cos cos D is equal to हम लोगों का होगा two sine C plus D whole upon two sin C minus D, हम लोगों का ये होगा फार्मूला। इसी तरीके जब कॉस के टर्म में हम लोगों के कोण माइनस होंगे, मतलब हम लोगों का एंगल घटेगा, तो क्या होगा फार्मूला देखते हैं। Cos C minus cos D is equal to हम लोगों का फार्मूला होगा two sine C plus D upon two into sine D minus C upon two. तो हम लोगों के ये चार फार्मूले हो गए। जब दो कोण हम लोगों के जुड़ते हैं अथवा घटते हैं तब उनका गुणनफल का जब गुणनफल में वे परिवर्तित होते हैं तब क्या होता है। जैसे हम लोगों के दो एंगल डिवाइड होते हैं, मतलब प्लस होते हैं या माइनस होते हैं, तो उनका गुणनफल क्या होगा। अब हम लोग आगे के फार्मूले देखते हैं। हम लोगों के सी प्लस डी वाले फार्मूले हो चुके हैं। जब हम लोगों का ए इंटू बी होता है, मतलब जैसे हम लोगों का अगर sine two sine A into cos B हुआ तो इसका फार्मूला हम लोगों को क्या होगा। मतलब कहने का मतलब है हम लोगों का जब दो कोणों के, जैसे हम लोगों का साइन तथा कॉस के गुणनफलों का योग, जैसे sine A into cos B, इनका ये गुणनफल है, इनका योग में परिवर्तन करेंगे तो क्या होगा, में परिवर्तन, इसके फार्मूले क्या होंगे हम लोगों के। तो चलिए देखते हैं इसके फार्मूले हम लोगों को क्या होंगे। Two sine A into cos B is equal to हम लोगों का क्या होगा, sine A plus B plus sine A minus B. और इसी तरीके हम लोग दूसरा फार्मूला देखते हैं। अगर two cos A into sine B हुआ तब हम लोगों का फार्मूला क्या होगा, तब हम लोगों का फार्मूला होगा sine A plus B minus का साइन ए माइनस बी, हम लोगों का फार्मूला ये होगा। और इसी तरीके हम लोग देखते हैं अगर हम लोगों का two cos A into cos B हुआ तब हम लोगों का फार्मूला क्या होगा, तब हम लोगों का फार्मूला होगा cos A plus B plus cos A minus B, हम लोगों का फार्मूला ये होगा। इसी तरीके हम लोग देख लेते हैं चौथा फार्मूला, अगर two sine A into sine B हुआ तब क्या होगा, तब हम लोगों का होगा cos A minus B minus का कॉस ए प्लस बी, तब हम लोगों का फार्मूला ये होगा। पहले वीडियो मतलब बेसिक फार्मूले के वीडियो से लेके आज तक मैंने जितने फार्मूले बताए हैं ये सभी फार्मूले हाई स्कूल वालों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इम्पॉर्टेंट इंटर वालों के लिए भी हैं, लेकिन इंटर वालों के लिए मैं एक और वीडियो बताऊंगा, तब आप लोगों के ट्राइग्नोमेट्री के सभी फार्मूले कंप्लीट होंगे। आज हाई स्कूल वालों के सभी फार्मूले ट्राइग्नोमेट्री के कंप्लीट हो चुके हैं। इतने फार्मूले आप लोगों के ट्राइग्नोमेट्री में हैं, ये सभी फार्मूले आप लोगों के आते हैं पेपर में। और मैं आप लोगों को कुछ और भी बता दूं, जैसे किसी अंश को रेडियन में बदलने के लिए आप लोगों क्या करेंगे और किसी रेडियन को अंश में बदलने के लिए आप लोग क्या करेंगे। मतलब जैसे कोई अंक है उसको रेडियन में बदलने के लिए आप क्या करेंगे और कोई रेडियन है तो उसको आप लोग अंश में बदलने के लिए क्या करेंगे। तो पहले देखते हैं, अगर कोई अंश है, अंश को रेडियन में बदलना है, बदलने के लिए अंश को रेडियन में बदलने के लिए मतलब पाई वाले टर्म में बदलने के लिए आप लोगों को पाई बाय वन एट्टी से गुणा करना होगा। और अगर किसी मतलब रेडियन को अंश में बदलना है, अंश में बदलना है तो आप लोगों को वन एट्टी बाई पाई से गुणा करना होगा। यहाँ तक आप लोगों का सब पूछा जाता है। ये बेसिकली आप लोगों को बहुत कम यूज़ होगा, लेकिन मैंने आप लोगों को बता दिया है कि अंश को रेडियन में कैसे कन्वर्ट करते हैं और रेडियन को अंश में कैसे कन्वर्ट करते हैं। तो चलिए मिलते हैं आप लोगों से किसी नेक्स्ट वीडियो में। आप लोग मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें। जय हिंद।